नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में नई उत्पाद नीति से सरकार को घाटा। Jharkhand में मई 2022 से लागू नई उत्पाद नीति के तहत शराब की बिक्री में भारी गिरावट आई है। मई से लेकर अगस्त तक चार महीने में उत्पाद विभाग ने शराब बिक्री से सत्रह सौ तैंतालीस पॉइंट छः छः करोड़ रुपए का राजस्व वसूली का लक्ष्य रखा था, लेकिन इसके मुकाबले अब तक केवल एक हज़ार छः पॉइंट एक एक करोड़ रुपए के ही राजस्व के रूप में मिले हैं। जिस तरह से राजस्व वसूली में कमी आई है, उससे विभाग इस बात को लेकर चिंतित है कि वर्तमान वित्तीय वर्ष में 2200 करोड़ के लक्ष्य को कैसे पूरा किया जाएगा। चार महीने में बिक्री व राजस्व का आकलन करने के बाद उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग ने कम शराब की बिक्री करने वाले ग्यारह जिलों को शो काज किया है। इस संबंध में आयुक्त उत्पाद कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने धनबाद व रामगढ़ के सहायक उत्पाद आयुक्त के अलावा लोहरदगा, सिमडेगा, गढ़वा, पलामू, जामताड़ा, पाकुड़, गिरिडीह, सरायकेला, खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम के अधीक्षक उत्पाद को शो काज किया है। Jharkhand में भारी बारिश अलर्ट जारी। Jharkhand की राजधानी रांची समेत प्रदेश के कई जिलों में 14 सितंबर तक भारी बारिश के आसार हैं। रांची स्थित मौसम केंद्र ने सोमवार को यह जानकारी दी है। मौसम विभाग की ओर से बताया गया है कि 13 और 14 सितंबर को कहीं-कहीं भारी वर्षा भी हो सकती है। 13 सितंबर को Jharkhand के उत्तरी तथा मध्य हिस्सों में, जबकि 14 सितंबर को उत्तर पूर्वी भागों में कुछ जगहों पर भारी वर्षा हो सकती है। मध्य Jharkhand में रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी तथा रामगढ़ जिले आते हैं, जबकि उत्तरी हिस्से में देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू और गढ़वा जिले आते हैं। Dumka Ranchi intercity express Godda से आज रवाना। गोड्डा के लिए सोमवार का दिन ऐतिहासिक होगा। बता दें, शाम साढ़े चार बजे गोड्डा से रांची के लिए dumka होते ट्रेन रवाना होगी। जिलावासियों को लंबे समय से इस ट्रेन का इंतजार था। गोड्डा में रेलवे स्टेशन बनने के बाद यह ट्रेन गोड्डा से देने की मांग उठ रही थी, जिसकी शुरुआत आज से होगी। 9 अप्रैल को सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने इस ट्रेन का उद्घाटन किया था, जिसे आज से नियमित रूप से परिचालन किया जाएगा। Jharkhand के किसानों के बीच सरकार बांटेगी 20 करोड़ रुपए का बीज। राज्य सरकार ने किसानों को सूखा में राहत देने की पहल की है। किसानों के बीच 20 करोड़ का बीज कृषि विभाग विशेष फसल विस्तार योजना के तहत बांटेगा। किसानों को यह बीज शत प्रतिशत अनुदान पर मिलेगा। कृषि विभाग ने इसका राज्य आदेश जारी कर दिया है।
इससे करीब पच्चीस पॉइंट दो छः हजार हेक्टेयर में खेती भी हो सकेगी। इसमें सूरजमुखी, मूंगफली, मड़ुआ, मक्का, सरसों और चना का बीज बांटा जाएगा। वर्तमान मौसम को देखते हुए कृषि विभाग ने निदेशक को अधिकार दिया है कि वह अपने अनुसार निर्धारित लक्ष्य बदल सकते हैं। बीज का वितरण बिरसा फसल विस्तार योजना के तहत होना है। यह योजना पहले विशेष फसल योजना के नाम से चलती थी और पिछले तीन साल से नहीं चल रही थी। पारा शिक्षक फिर करेंगे आंदोलन। राज्य के पारा शिक्षक फिर आंदोलन करेंगे। मोराबादी व विधानसभा मैदान में रविवार को पारा शिक्षक संगठनों की अलग अलग बैठक हुई। इसमें बकाया मानदेय भुगतान और वेतनमान की मांग को लेकर आंदोलन की घोषणा की गई। इससे पहले वर्ष 2018 में राज्य भर के पारा शिक्षकों ने अपनी मांगों के समर्थन में आंदोलन किया था। बता दें, पुराना विधानसभा परिसर में रविवार को सामुदायिक सहायक अध्यापक प्रशिक्षित संघ व Jharkhand राज्य सहयोगी शिक्षक संघ की संयुक्त बैठक हुई। बेंगलुरु से रांची आने वाली फ्लाइट कैंसिल। रांची एयरपोर्ट पर खराब मौसम और लो विजिबिलिटी के कारण आज कई फ्लाइट विलंब से पहुंच रही है। इस दौरान कुछ विमान विलंब से पहुंचे तो कुछ विमान को कैंसिल कर दिया गया। पुणे से रांची एयरपोर्ट आने वाला विमान अपने निर्धारित समय से आधा घंटा विलंब से पहुंचा। वहीं कोलकाता से रांची आने वाला विमान सुबह आठ बजकर चालीस मिनट के बदले दो घंटा विलंब से रांची एयरपोर्ट पहुंचने की संभावना रहा, जबकि ग्यारह बजकर बीस मिनट बेंगलुरु से आने वाला विमान को कैंसिल कर दिया गया। अन्य विमान अपने निर्धारित समय पर रांची एयरपोर्ट पहुंचे हैं। बाबूलाल मरांडी की याचिका पर हुई सुनवाई। पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी से संबंधित दल बदल मामले में स्पीकर ने न्यायाधिकरण में नियमानुसार सुनवाई नहीं होने का हवाला देते हुए Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई। इस मामले में आज Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में इस मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा कि प्रार्थी की ओर से स्पीकर के जिस आदेश को चुनौती दी गई है उसकी सत्यापित प्रति याचिका में नहीं है, इसलिए वह उक्त आदेश की सत्यापित प्रति दाखिल करे। अदालत इस पर अब 14 सितंबर को सुनवाई करेगी। शिबू सोरेन को आय से अधिक संपत्ति मामले में लोकपाल कार्रवाई पर रोक। Jharkhand मुक्ति मोर्चा प्रमुख और राज्यसभा सदस्य शिबू सोरेन के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति मामले में शुरू की गई लोकपाल कार्रवाई अब दिल्ली हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है। भाजपा सांसद निशिकांत दुबे की शिकायत पर लोकपाल ने कार्रवाई शुरू की थी। लोकपाल की कार्रवाई के खिलाफ शिबू सोरेन ने याचिका दायर की थी। दिल्ली हाई कोर्ट ने कार्रवाई पर रोक लगाते हुए नोटिस जारी किया है। अगली सुनवाई 12 दिसंबर को होगी। बता दें कि Jharkhand के गोड्डा के भाजपा सांसद निशिकांत दुबे की शिकायत पर लोकपाल ने कार्रवाई शुरू की थी। लोकपाल में 5 अगस्त 2020 को झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन और उनके परिवार पर कथित तौर पर गैर कानूनी संसाधन के जरिए आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई थी।
दसवीं पास 455 पदों पर भर्ती। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने दसवीं पास युवाओं के लिए भर्ती विज्ञापन जारी किया है। इस सरकारी नौकरी के लिए इच्छुक युवाओं को J S S C dot N I C dot in पर अप्लाई करना होगा। Jharkhand सरकार के उद्योग विभाग में कीट पालक एवं समकक्ष और कुशल शिल्पी एवं समकक्ष के कुल 455 पदों पर भर्ती के लिए Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने भर्ती विज्ञापन जारी किया है। इस भर्ती के अंतर्गत उम्मीदवारों का चयन Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के जरिए किया जाएगा। जेएससीए स्टेडियम के चौथे तले से तैराक कोच ने लगाई छलांग। Jharkhand की राजधानी रांची के धुरवा स्थित जेएससीए स्टेडियम के चौथे तले से तैराक कोच बादल ने कूदकर आत्महत्या करने की कोशिश की। कोच को अभी रांची के पारस अस्पताल में इलाज चल रहा है, जहां उसकी हालत नाजुक बनी हुई है। पुलिस घटनास्थल पहुंचकर मामले की छानबीन कर रही है। घटना के बारे में मिली जानकारी के अनुसार 25 वर्षीय तैराकी कोच बादल ने सोमवार की सुबह करीब साढ़े आठ बजे जेएससीए स्टेडियम के चौथे तले से कूद गया। बताया जाता है कि उसने आत्महत्या करने की कोशिश से छलांग लगाया था। रांची को पोर्टेबल फुटब्रिज के लिए मिला अंतर्राष्ट्रीय इनोवेशन पेटेंट। रांची के बीआईटी मेसरा के छात्र व एमिटी यूनिवर्सिटी Jharkhand रांची में मैकेनिकल और ऑटोमेशन इंजीनियरिंग विभाग में बतौर सहायक प्रोफेसर कार्यरत डॉक्टर राहुल कुमार सिंह ने इनोवेशन कार्य कर जिले का मान बढ़ाया है। उन्हें वर्ष 2022 में पोर्टेबल फुटब्रिज के लिए अंतर्राष्ट्रीय इनोवेशन पेटेंट प्रदान किया गया। डॉक्टर राहुल का मानना है कि इंजीनियरिंग का उपयोग सभी के जीवन को बेहतर बनाने और अनुसंधान परिणाम आधारित और इनोवेटिव होना चाहिए। पोर्टेबल फुटब्रिज को डिजाइन करने में उन्हें लगभग दो साल लगे। उन्होंने बताया है कि Amity university Jharkhand mechanical engineering के छात्र भी दैनिक जीवन के समस्या को हल करने में प्रोजेक्ट और अनुसंधान परियोजना में सक्रिय रूप से शामिल रहते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.